भारत में क्रिकेट की शुरुआत कैसे हुई? इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत में क्रिकेट की शुरुआत कैसे हुई, कैसे इस खेल ने एक खेल के रूप में शुरुआत की और कैसे यह खेल भारत में एक धर्म बन गया। क्रिकेट की शुरुआत 18वीं सदी से होती है, जब भारत ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन था। आइए इस सफर को विस्तार से समझते हैं और जानते हैं कि कैसे क्रिकेट ने भारत में अपनी पहचान बनाई। हमारी कहानी की शुरुआत 1721 से होती है, जब ब्रिटिश नाविक गुजरात के एक बंदरगाह पर पहुँचे। यहाँ वे अपने खाली समय में क्रिकेट खेलना शुरू करते हैं। यह क्रिकेट का पहला रूप था जिसे स्थानीय लोगों के बीच खेला गया और इसे एक खेल के रूप में पेश किया गया। इस समय क्रिकेट को भारतीय संस्कृति का हिस्सा बनाने के लिए कोई बड़ा कदम नहीं उठाया गया था, लेकिन यह खेल धीरे धीरे लोकप्रिय होता गया। 18वीं सदी के अंत तक क्रिकेट का खेल ब्रिटिश व्यापारियों और सेना के बीच लोकप्रिय हो गया था। सत्रह में कोलकाता में कैलकाटा क्रिकेट क्लब की स्थापना की गई, जो भारत में पहला क्रिकेट क्लब था। यह क्लब क्रिकेट के इतिहास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इसे क्रिकेट के शुरुआती दिनों का हिस्सा माना जाता है। 19वीं सदी के मध्य में भारतीयों ने भी इस खेल में दिलचस्पी लेना शुरू कर दिया। 1848 में मुंबई में ओरिएंटल क्रिकेट क्लब की स्थापना की गई, जो भारत का पहला भारतीय क्रिकेट क्लब था। इसके बाद अन्य भारतीय समुदायों ने भी क्रिकेट खेलना शुरू किया और धीरे-धीरे यह खेल भारतीय समाज का हिस्सा बन गया। भारत की क्रिकेट यात्रा में एक महत्वपूर्ण मोड़ आया जब भारतीय क्रिकेट टीम ने 1932 में इंग्लैंड के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मैच खेला। यह मैच भारतीय क्रिकेट का एक ऐतिहासिक पल था, जिसने भारतीय क्रिकेट की अंतर्राष्ट्रीय पहचान को स्थापित किया। उन्नीस सौ बावन में भारत ने इंग्लैंड को टेस्ट क्रिकेट में पहली बार हराया, जो भारतीय क्रिकेट की एक नई शुरुआत थी। ये जीत भारतीय क्रिकेट प्रेमियों के लिए गर्व का पल था और इसने भारतीय क्रिकेट को एक नई दिशा दी। उन्नीस का साल भारतीय क्रिकेट के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ था। कपिल देव की कप्तानी में भारतीय टीम ने वेस्ट इंडीज को हराकर पहली बार वर्ल्ड कप जीता। यह जीत भारतीय क्रिकेट का स्वर्ण युग थी और इसके बाद क्रिकेट भारत में एक धर्म की तरह पूजा जाने लगा। इस जीत ने भारतीय क्रिकेट को वैश्विक मंच पर स्थापित किया और क्रिकेट के प्रति लोगों का उत्साह और बढ़ा दिया। 1933 के बाद भारतीय क्रिकेट ने कई महत्वपूर्ण बदलाव देखे। 1980 और 1990 के दशक में भारतीय क्रिकेट ने कई महान खिलाड़ियों को जन्म दिया, जिनमें सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, राहुल द्रविड़ और लक्ष्मण जैसे खिलाड़ी शामिल थे। इन खिलाड़ियों ने भारतीय क्रिकेट को नई ऊंचाइयों पर पहुँचाया और भारतीय क्रिकेट की प्रशंसा में चार चाँद लगा दिए।
2008 में भारतीय प्रीमियर लीग आईपीएल की शुरुआत हुई, जिसने cricket की दुनिया में एक नई क्रांति ला दी। आईपीएल ने cricket को एक नई दिशा दी और टी ट्वेंटी प्रारूप के माध्यम से cricket को और भी रोमांचक बना दिया। आईपीएल ने न केवल cricket को लोकप्रिय बनाया, बल्कि इसके माध्यम से भारतीय खिलाड़ियों को भी अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली। आज भारतीय cricket दुनिया के सबसे ताकतवर cricket बोर्डों में से एक है। विराट कोहली, एम एस धोनी, रोहित शर्मा जैसे खिलाड़ी भारतीय cricket का चेहरा बन चुके हैं। भारतीय cricket टीम विभिन्न प्रारूपों में अपनी ताकतवर उपस्थिति दर्ज करवा रही है और cricket के विकास के लिए कई नई पहल कर रही है। नई प्रतिभाओं का उभरना, खेल की नई तकनीकों का उपयोग और वैश्विक स्तर पर भारतीय cricket की बढ़ती पहचान, यह सब दर्शाता है कि भारतीय cricket का भविष्य और भी चमकदार होगा। भारतीय cricket ने समाज में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ये खेल न केवल मनोरंजन का साधन है, बल्कि यह लोगों को जोड़ने, सांस्कृतिक एकता को बढ़ावा देने और युवाओं को प्रेरित करने का एक माध्यम भी है। cricket ने भारत में समाज की विभिन्न परतों को एक साथ लाने में मदद की है और खेल के प्रति लोगों की दीवानगी को और भी बढ़ाया है। इस वीडियो के माध्यम से हमने भारतीय cricket के इतिहास की एक विस्तृत यात्रा की है और इस खेल के महत्व को समझा है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।